Hello students and welcome to Ramroop Sharma YouTube channel. और आज की वीडियो में बच्चों हम बात करने वाले मेरे भाई लोगों, जितने भी बहन लोग हो सभी से, है ना। चलिए तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं jee mains 2024 के लिए क्या क्राइटेरिया रहने वाला है। क्या सच में ये 75% वाला क्राइटेरिया हट चुका है या सिर्फ एक अफवाह है जो यूट्यूब पर फैले जा रही है या सोशल मीडिया पर या वेबसाइट ब्लॉग्स पर? और कितने अटेम्प्ट, क्या तीन अटेम्प्ट अभी भी है या बढ़ा दिए गए हैं एनटीए की तरफ से? सारी क्लैरिटी आपको इस छोटी सी वीडियो में मिलने वाली है, बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। फटाफट से मूव ऑन करते हैं। ओके स्टूडेंट, सो जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं भाई लोगों, तो मैं यहां पर आपको अच्छे से बता देता हूं jee mains 2024 का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो बहुत सिंपल सी बात है, 2022, 23, 24 में भी आपने बोर्ड एग्जामिनेशन दिए हैं, वो भी एलिजिबल हैं, ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। बट भाई यहां पर दिक्कत क्या आ जाती है, जनरल कैटेगरी को ट्वेल्थ क्लास में 75% स्कोर करना होगा, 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 याद रखना ये बात मेरी, है ना। 75% इज कंपलसरी फॉर जनरल। और भाई एस सी एस टी भाई लोगों के लिए 65% का जो है क्राइटेरिया रखा गया है। अगर इस डिवीजन को आप इस परसेंटेज को क्रॉस कर लेते हैं then you are eligible for this joint entrance examination, ठीक है। सेकेंड पार्ट, अगर हम बात कर लेते हैं इसके नीचे जाकर कि सर कोई एज लिमिट तो नहीं है, तो कोई भी एज लिमिट यहां पर आपके लिए नहीं रखी गई है। आपका 2022 अगर ईयर ऑफ पासिंग है you are eligible, 2023 year of passing है यू आर एलिजिबल, 2024 है तो भी आप एलिजिबल हैं, ठीक है। क्वालिफाइंग एग्जाम आप लोगों को पता ही है। कैंडिडेट्स जो है मैक्सिमम ऑफ तीन कंसेक्यूटिव ईयर्स तक अटेम्प्ट कर सकता है JEE का एग्जामिनेशन, ये आपको याद रखना है। और एक बारी में मतलब वन ईयर में टू अटेम्प्ट होते हैं। हालांकि 2021 एक स्पेशल सिनेरियो था जहां पर चार अटेम्प्ट करवाए गए थे, ठीक है। तो ये मैंने आपको सारा जो है कंफ्यूजन क्लियर कर दिया है। अच्छा बच्चों, टेंशन नहीं लेनी है, all the best for your preparation. और सारी चीजें मैं आपके लिए वीडियो लेके आने वाला हूं, किस तरीके से आप फिजिक्स के लिए, मैथमेटिक्स के लिए, केमिस्ट्री के लिए क्या-क्या आप तैयारी कर सकते हैं JEE के एग्जामिनेशन के लिए। भाई लोग कोई भी दिक्कत हो, डाउट हो, पूछना हो, कमेंट में फटाफट से टाइप कर दीजिएगा। और मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि कनेक्टिविटी बनी रहे। कॉलेज भी तो चाहिए, ठीक है। मार्क्स कम आते हैं ज्यादा आते हैं डजेंट मैटर, बट आप अगर एक अच्छे कॉलेज में अच्छा ब्रांच लेकर पढ़ाई की शुरुआत कर दो तो उससे बेहतर कोई चीज नहीं है, ठीक है। तो हमारी टीम काउंसलिंग के लिए भी आपके फुल सपोर्ट में रहेगी। पहले आप JEE का पेपर दो, उन सब झंझटों में चलेंगे बाद में। चलो bye bye, may God bless you.